कई बार दोस्तों ऑफिस में हमें कुछ इस तरह का डाटा दे दिया जाता है जो कि हैंड रिटन होता है और आपका बॉस आपसे कहता है कि इस डाटा को आप excel में यहाँ पे type करिए। तो अगर आप देखिए मैनुअली यहाँ पे type करेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। लेकिन दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा एक बहुत ही सिंपल सा मेथड जिसकी मदद से आप अपने हैंड रिटन डाटा को excel में बहुत ही एक्यूरेटली यहाँ पे कन्वर्ट कर पाएंगे। तो इसके लिए सबसे पहले दोस्तों आपने क्या करना है, अपना मोबाइल फ़ोन लेना है। मोबाइल फ़ोन से अपनी डाटा की फ़ोटो क्लिक कर लेनी है। तो आइए मैं क्लिक कर लेता हूँ। तो सबसे पहले मैं अपना यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ कैमरा। कैमरा ओपन करने के बाद मैं इस फ़ोटो की एक अच्छी सी फ़ोटो क्लिक कर लेता हूँ। ये ध्यान रखना है कि आपने प्रॉपर लाइटिंग में अपनी फ़ोटो क्लिक करनी है ताकि आपकी फ़ोटो प्रॉपर आए और जब आपकी फ़ोटो कन्वर्ट हो excel के डाटा में तो कोई भी दिक्कत ना आए, वो एक्यूरेट आए। तो सबसे पहले जो फ़ोटो हमारी क्लिक हुई है इसको मैं ट्रांसफ़र कर लेता हूँ व्हाट्सएप के ज़रिए अपने पीसी में। तो मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ अपना व्हाट्सएप और यहाँ पे मैंने इसको फ़ोटो को ट्रांसफ़र भी कर लिया। अब जब आपकी फ़ोटो यहाँ पे ट्रांसफ़र हो जाएगी, अब मैं आपको बताता हूँ कि इस डाटा को कैसे आप कन्वर्ट कर सकते हैं excel में। तो दोस्तों पूरी video ज़रूर देखना क्योंकि video होने वाली है बहुत ही इन्फॉर्मेटिव। तो नमस्कार दोस्तों, मैं ritesh आप सबका स्वागत करता हूं क्रिएटिव लर्निंग के चैनल में। और दोस्तों अगर आप कंप्यूटर सीखना चाहते हैं, कंप्यूटर से रिलेटेड बहुत सारी टिप्स एंड ट्रिक्स जानना चाहते हैं तो नीचे दिए रेड कलर Subscribe बटन है उस पर क्लिक कर लीजिए, साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारे चैनल से रिलेटेड लेटेस्ट नोटिफिकेशन रेगुलरली मिलती रहे। और साथ ही में दोस्तों अगर आप कंप्यूटर सीखना चाहते हैं और भी डिटेल में तो आप हमारे ऑनलाइन कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस में। तो जस्ट हमारी वेबसाइट पर जाइए जो कि W W W dot creative learning by Ritesh dot in. तो आइए दोस्तों, let's begin with this topic.
तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे हमारे पास फाइल रिसीव हो गई है जो हमने सेंड करी थी अपने व्हाट्सएप पे। तो जस्ट मैं इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद इसको सेव कर लेता हूँ सबसे पहले अपने डेस्कटॉप पे। तो जस्ट मैं यहाँ पे एक राइट क्लिक करके सेव एज पे जाके यहाँ पे अपने डेस्कटॉप पे फाइल का नाम दे देता हूँ लेट से डाटा, और उसके बाद यहाँ पे जेपीजी फॉर्मेट ही है, इसको मैं कर लेता हूँ सेव। और अगर मैं आपको यहाँ पे अपने डेस्कटॉप पे जाके दिखाऊँ तो ये वाली फाइल देखिए डाटा के नाम से सेव हो गई है जो कि हैंड रिटन फॉर्मेट में है। और इस फाइल को हम ट्राई करेंगे कन्वर्ट करने को excel फाइल में। लेकिन इससे पहले कन्वर्ट करने से पहले सबसे पहले आपने अनवांटेड जो पोर्शन है उसको क्रॉप कर लेना है ताकि जब आप यहाँ पे इसको कन्वर्ट करें तो उसको एनालाइज करने में कोई भी प्रॉब्लम ना आए। तो उसको क्रॉप करने के लिए जस्ट मैं इस फाइल पर राइट क्लिक करता हूँ, ठीक है। राइट क्लिक करने के बाद इसको कर लेता हूँ ओपन विद, और यहाँ पे नीचे जाता हूँ फोटोज़ में। फोटोज़ में जाने के बाद यहाँ पे इसको जस्ट मैं एडिट करना है। तो एडिट करने के लिए मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ एडिट बटन पे, और एडिट बटन पे क्लिक करने के बाद इस फोटो को मैं यहाँ पे क्रॉप कर लूँगा, मतलब जो अनवांटेड पोर्शन है उसको मैं यहाँ पे क्रॉप कर लूँगा। क्रॉप करने के बाद सेव ऑप्शंस पे जाके मैं इसको कर लेता हूँ सेव। अब आपकी ये वाली फाइल देखिए सेव हो गई है और आपका अनवांटेड पोर्शन भी यहाँ से हट गया है।
इसके बाद दोस्तों यहाँ पे इसको कन्वर्ट करने के लिए जस्ट मैं यहाँ पे अपने गूगल में जाता हूँ। गूगल में जाने के बाद यहाँ पे लिखता हूँ chatgpt और यहाँ पे मैं गूगल सर्च कर लेता हूँ। तो आपके सामने देखिए फर्स्ट जो विंडो आएगी आपने इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाली वेबसाइट ओपन हो जाएगी। तो जस्ट आपने क्लिक करना है ट्राई chatgpt पे और जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने chatgpt की विंडो ओपन हो जाएगी। शर्त यह है कि आपने अपने गूगल अकाउंट से यहाँ पे लॉगिन करके रखा हो। और उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे ऑप्शन मिलेगा अटैच फाइल का, तो जस्ट आप इस पर क्लिक करिए और अपलोड फ्रॉम द computer पे क्लिक करके अपनी फाइल को यहाँ पे अपलोड कर लीजिए। और हमने जो फाइल सेव करी थी डाटा के नाम से थी, तो जस्ट हमने यहाँ पे फाइल अपनी डाटा की सिलेक्ट कर ली और इसको कर लिया यहाँ पे ओपन। तो जैसे ही ओपन किया देखिए आपकी फाइल यहाँ पे एनालाइज हो रही है और आपने यहाँ पे नीचे लिखना है एक छोटा सा प्रॉम्प्ट जो कि है convert this image file to Excel file. हमने ये लिख दिया। ये लिखने के बाद जस्ट मैं यहाँ पे गो बटन पे क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे ये वाली फाइल को एनालाइज करेगा। एनालाइज करने के बाद ये अपने अकॉर्डिंगली आपको यहाँ पे सजेशंस भी देगा। तो आप देख सकते हैं जो data has been successfully converted into Excel file लिखा आ रहा है और आप यहाँ पे डायरेक्टली फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। तो जस्ट मैं इस लिंक पे यहाँ पे क्लिक करता हूँ। जैसे मैं क्लिक करता हूँ देखिए आपकी फाइल यहाँ पे डाउनलोड हो गई है और मैं यहाँ पे इस पर क्लिक करता हूँ तो आपके सामने देखिए excel की विंडो भी ओपन हो गई है और आप देख सकते हैं आपकी फाइल यहाँ पे कन्वर्ट हो चुकी है। और इसको मैं थोड़ी सी यहाँ पे एडजस्टमेंट करूँगा तो आप देखेंगे पूरी फाइल यहाँ पे आपकी कन्वर्ट हो गई है। और अगर मैं आपको कंपेयर करके दिखाऊं दोनों फाइलें तो जस्ट मैं इसको यहाँ पे साइड में रखता हूँ और यहाँ पे जो हमारी डाटा की फाइल है, ठीक है, इसको मैं साइड में ओपन कर लेता हूँ। तो हमने यहाँ डाटा की फाइल ओपन कर ली एक जगह, ठीक है, इसको मैं साइड में रखा और दूसरी साइड में excel की फाइल रखी जो मेरी कन्वर्ट हुई है। तो आप देखेंगे सीरियल नंबर देखिए प्रॉपर आ गए हैं, स्टूडेंट के नाम सारे प्रॉपर आ गए हैं और इवन तक जो मैथ्स और इंग्लिश के मार्क्स है वो भी सारे प्रॉपर आए हैं, मतलब कोई भी मिस्टेक नहीं हुई है। तो इस ढंग से दोस्तों आप यहाँ पे देखिए अपने जो हैंड रिटन टेक्स्ट है वो आप यहाँ पे easily कन्वर्ट कर सकते हैं chatgpt के थ्रू अपनी excel की फाइल में और अपना जो काम है वो और भी आसानी से यहाँ पे कर पाएंगे।
तो दोस्तों अगर आपको ये वाली video इन्फॉर्मेटिव लगी और आप excel सीखना चाहते हैं ऐसी और डिटेल में, तो आप हमारा excel का ऑनलाइन कोर्स यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं जो कि लॉन्च होकर बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस में हमारी वेबसाइट पे, जो कि है creative learning by ritesh dot in, link दिया है नीचे डिस्क्रिप्शन में। तो जैसे ही आप हमारी वेबसाइट पे जाएंगे आपको ये वाला कोर्स मिल जाएगा बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस में। तो जस्ट आपने इसको इनरोल कर लेना है। जैसे इनरोल कर लेंगे आपको यहाँ पे सारी प्री रिकॉर्डेड वीडियोस मिल जाएंगी जिनको आप स्टेप बाय स्टेप देख के अपनी नॉलेज को वन स्टेप फर्दर एनहांस कर सकते हैं और साथ ही में जॉब रेडी भी हो सकते हैं। और साथ ही में दोस्तों जब आप ये वाला कोर्स कंप्लीट करेंगे आपको यहाँ पे कंप्लीशन सर्टिफिकेट भी मिलेगा जो आपको एक अच्छी जॉब पाने के लिए बहुत ही मदद करेगा। तो दोस्तों अभी कर लीजिए इस कोर्स में इनरोलमेंट, क्योंकि क्या पता कौन सी चीज़ कब काम आ जाए। तो मिलते हैं दोस्तों इस कोर्स में। Until then good bye, take care.